वोकल हाई जॉन से दूर होती है गला बैठने की समस्या तेज आवाज में बोलने गाना गाने या ज्यादा ठंडा पानी पीने से अक्सर आपका गला बैठ जाता है जवाब हाँ है तो आपको वोकल हाई जॉन की जरूरत है आये जानते हैं इसके बारे में उन्चा बोलना विशेशग्यों के अनुसार हमारी आवाज के तार यानी वोकल कॉड काफी नाजग होते हैं जब हम तेज आवाज में बोलेते हैं तो उनमें सूज़न आ जाती है या कई बार उनमें दाने भी हो जाते हैं जिन्हें वोकल नोडिल कहा जाता है यह तकलीफ टीचर्स वकीलों और गायकों को ज्यादा होती है ऐसा करें अगर आपका गला बार बार बैठ जाता है तो एक साथ ना बुलें चलाएं नहीं ज्यादा लोगों को संबोधित करना हो तो माई कादी का प्रयोग करें बोलते समय बीच बीच में पानी के सिपलेते रहें ताकि गला सुखे नहीं चाए, कॉफी और अल्कोहल का प्रयोग ना करें ये सभी बाते वोकल हाई जॉन के रूप में आवाज को क्लियर, साफ रखती है ठंडा पानी पीना हमारी आवाज के तारों में जब कमपन होता है तो हम बोल पाते हैं एक तम ठंडा पानी पीने से इन पर प्रभाव पड़ता है और गला बैठ जाता है ऐसा करें सामान या तापमान का पानी ही पीएं, कोल्ट ड्रिंक या कोल्ट कॉफी से परहेज करें गला साफ करना अक्सर लोग बार-बार अपना गला साफ करते रहते हैं ऐसा न तरें क्यूंकि इससे वोकल कॉट पर दवाव पड़ता है और गले में खराश रहने लगती है ऐसा करें एक दो से पानी पीएं ध्यान रहे रात को सोते समय ज्यादा तेलिय भोजन न तरें क्यूंकि सोते समय पेट में बनने वाला एसिड गले में आ जाता है और वोकल कॉट को नुकसान हो सकता है जौन से दूर होती है गला बैठने की समस्या तेज आवाज में बोलने गाना गाने या ज्यादा ठंडा पानी पीने से अक्सर आपका गला बैठ जाता है जवाब हाँ है तो आपको वोकल हाई जौन की जरूरत है आये जानते हैं इसके बारे में उन्चा बोलना विशेशग्यों के अनुसार हमारी आवाज के तार यानी वोकल कॉड काफी नाजग होते हैं जब हम तेज आवाज में बोलेते हैं तो उनमें सूजन आ जाती है या कई बार उनमें दाने भी हो जाते हैं जिन्हें वोकल नोडिल कहा जाता है यह तकलीफ टीचर्स वकीलों और गायकों को ज्यादा होती है ऐसा करें अगर आपका गला बार बार बैठ जाता है तो एक साथ ना बूलें चिलाएं नहीं ज्यादा लोगों को संबोधित करना हो तो माई कादी का प्रयोग करें बोलते समय बीच बीच में पानी के सिपलेते रहें ताकि गला सुखे नहीं चाए, कॉफी और अल्कोहल का प्रयोग ना करें यह सभी बाते वोकल हाई जॉन के रूप में आवाज को क्लियर, साफ रखती है ठंडा पानी पीना हमारी आवाज के तारों में जब कमपन होता है तो हम बोल पाते हैं एक तम ठंडा पानी पीने से इन पर प्रभाव बढ़ता है और गला बैठ जाता है ऐसा करें सामान या तापमान का पानी ही पीएं, कोल्ट ड्रिंक या कोल्ट कॉफी से परहेज करें गला साफ करना अक्सर लोग बार बार अपना गला साफ करते रहते हैं ऐसा न तरें क्यूंकि इससे वो कल्कॉट पर दवाव पड़ता है और गले में खराश रहने लगती है ऐसा करें एक दो सिप पानी पीए ध्यान रहे रात को सोते समय ज्यादा पहली अभोजन न करें क्यूंकि सोते समय पेट में बनने वाला एसिट गले में आ जाता है और वो कल्कॉट को नुकसान हो सकता है